अब जैसे हमारे इंडियन फेस्टिवल दिवाली में होता नहीं कि दिवाली से पहले भी ऐसा माहौल लगता है कि दिवाली आने वाली है, बहुत सारे फेस्टिवल्स चल रहे होते हैं, बस एग्जैक्टली वही समय चल रहा है इस समय डब्ल्यू डब्ल्यू का भी बड़ी दिवाली आने वाली है। Okay hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज ये smackdown के एपिसोड के बारे में, जो कि फास्ट लेन से पहले आखिरी शो था डब्ल्यू डब्ल्यू का। सबसे पहले smackdown की शुरुआत होती, शुरुआत होती है एलए नाइट के साथ में, और एलए नाइट जब आते हैं रिंग में तो उसके बाद इससे पहले कि वो ज्यादा कुछ बोलते, क्राउड के तगड़ा रिएक्शन को हर बार की तरह मिलता है। वो माइक पे बोलने जाते हैं, लेकिन तभी लेडीज एंड जेंटलमैन की हमको आवाज सुनाई देती है, जिसका मतलब कि Paul Heyman वहां से निकल कर आ रहे थे। Paul Heyman कहते हैं अबे यार तुमको हर हफ्ते बताना पड़ेगा क्या मुझे, मेरा नाम बू नहीं है। उसके बाद वो बोलते हैं my name is Paul Heyman, और साथ में जो क्राउड उनका बोलता है वो कभी ऐसा लगेगा नहीं कि हाँ, पुराना हो रहा है, इसको कुछ नया करने की जरूरत है, वो बिल्कुल पुराने वाले टाइम से ही आज भी वैसे ही कंटिन्यू है। इसके बाद वो बताते हैं कि देखो मेरी रेपुटेशन है, किसी भी बड़ी चीज को मैं पहले से आंक लेता हूँ, पहले से परख लेता हूँ कि ये होने वाला है, और अपने कैरेक्टर खुद उन्होंने, मतलब मैं तो ये सोच रहा था कि Paul Heyman ने ये वर्ड्स, ये सिलेक्शन किया, ये कर भी कैसे लिया, क्या ये अलाउ होता है ऐसे? अब ऑब्वियसली Paul Heyman के पास तो इतना कंट्रोल है कि वो बोल सकते हैं, लेकिन उन्होंने बोला कि अपने कैरेक्टर से बाहर जाके मैं तारीफ करूंगा मेगा स्टार की, एलए नाइट की, और तुमने मेरी जो रिस्पेक्ट है उसको अर्न किया है। ऐसा एलए नाइट भी Paul Heyman के बारे में बोलते हैं कि तुम मेरे बारे में जो अच्छी बातें बोल रहे थे। मुझे थोड़ा सा अजीब लगा कि Paul Heyman ने अपने कैरेक्टर में रह के, कैरेक्टर से बाहर जाके एलए नाइट के बारे में तारीफ करी। इसके बाद वो कहते हैं तुमने जो भी कुछ बोला ठीक है, चलो रिस्पेक्ट है, लेकिन क्या तुम्हारा हो चुका जो तुमने बोला, अब हो गया ना, अब इससे ज्यादा बकवास करने की जरूरत नहीं है। इतने में बीच में जिमी ऊसो कूदते हैं, और जिमी ऊसो, अभी मुझे याद आ रहा है जब रोमन रेंस को मारने वाला पहला बंदा बना था जिमी ऊसो, तब उसको देख के इतना प्यार आ रहा था यार, वाह जिमी ऊसो क्या काम किया है तुमने। लेकिन अब जब जिमी ऊसो बोलता है ऐसा लगता है यार ये क्यों बीच में इंटरप्ट कर रहा है, एक तो वो बोलते कम है, ऐसा लगता है मुझे रैप ज्यादा कर रहे हैं, अब वो और ज्यादा उनके उन, उनके अंदर जो है वो चीज बढ़ गई। मुझे पता है आप लोग भी ये चीज फील करते होगे कि वो रैप ज्यादा करते हैं, ऐसा लगता नहीं कि वो बोल रहे हैं। उसके बाद क्या होता है, वो कहते हैं अबे चल चल बकवास मत कर, फास्ट लेन तक तो तू वैसे भी नहीं जाने वाला। और उसके बाद उन्होंने माइक बड़ी जोर से ऐसे Paul Heyman की चेस्ट पे मार दिया, और Paul Heyman चिल्ला भी गए वहां पे। थोड़ा सा उन्हें लगी थी, लेकिन उन्होंने थोड़ा सा एग्जैजरेट किया अपनी चीजों को, जो कि Paul Heyman करने के लिए जाने भी जाते हैं। अब जिमी ऊसो सोलो सिकोवा बिल्कुल रेडी हो गए थे कि अब जाके इसको बजाते हैं, लेकिन तभी जॉन सीना का थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है, जॉन सीना रिंग में अंदर एंटर कर जाते हैं और फिर Jimmy Uso and Solo Sikoa को पीछे हटना पड़ जाता है। Paul Heyman कहते हैं अरे हट जाओ हट जाओ, और उनके बाद उन्हें उसके बाद उन्हें हटना पड़ा। माइक पर आते हैं एलए नाइट और कहते हैं चलो फास्ट लेन में तो टैग टीम मैच होने वाला है, आज क्या करने वाले हैं हम शो पर? तो वो बोलते हैं कि मैं और जिमी ऊसो आज शो पर एक मैच करेंगे। Paul Heyman मना कर रहे थे, नहीं नहीं भाई अभी आ, हम नहीं कर सकते इस मैच को, क्योंकि उनको ज्यादा रोमन रेंस की फटी रहती है ना कि रोमन से नहीं पूछा, रोमन से नहीं पूछा। लेकिन जिमी ऊसो खुद अपने अपने दम पे बोले थे अरे मैं मैच करूंगा इसके साथ, और आज शो के लिए वाला जो मैच है उसको भी ऑफिशियल कर दिया। तो इस तरीके से शुरुआत होती है आज smackdown के शो की। इसके बाद शो पर आता है Asuka and Charlotte Flair versus Bayley and Iyo Sky का मैच। एक इस मैच में जो कॉर्नर वाला एक स्पॉट, जब इयो स्काई के कंधों पर दो सुपरस्टार, फिर उन्होंने वो सुपर प्लेक्स मारा। जब वो किसी एक मैच से आया तो मतलब कि हाँ उस मैच को अच्छा बनाने की कोशिश की गई है। ठीक ठाक मैच था ये। एंड में नेचुरल सिलेक्शन के साथ बेली इस मैच में पिन हो गई और शार्लेट फ्लेयर ने पिन करके इस मैच में अपनी टीम को जिता दिया। इसके बाद गाइस बैक स्टेज से बड़ी एक इंपॉर्टेंट चीज होती है और वो इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि जिमी ऊसो कहते हैं यार रोमन रेंस यहाँ पे है नहीं तो वो क्यों डिसीजंस लेगा। Paul Heyman कहते हैं क्या बात कर रहा भाई तू, वो ट्राइबल चीफ है, वो सारे डिसीजंस लेता, मेरे को उससे पूछने तो देता। लेकिन जिमी ऊसो ने अपनी आवाज पूरी मनमानी करी और उसके बाद एक सीन बनता है जब वो लॉकर रूम में पहुंचते हैं और उस लॉकर रूम में वो कहते हैं शायद ये लॉकर रूम में तो हमको होना नहीं चाहिए था। उस लॉकर रूम में जजमेंट डे पूरी बैठी हुई होती है, मतलब आज कुछ तो शो पर प्लानिंग भी चल रही थी इनकी। फिन बैलर कहते हैं अरे नहीं नहीं तुम सही जगह पे आए हो। और उसके बाद जो है इनके बीच में आज कुछ बा, बात होनी थी, उसको इन्होंने थोड़े थोड़े सेगमेंट्स में smackdown में कवर किया। हम भी उसी तरीके से चलेंगे क्योंकि नेक्स्ट मैच शो पर था बॉबी लैशली और यूएस चैंपियन रे मिस्टीरियो के बीच में। आज ये जो पूरी फैक्शन बिल्ड करने वाली चीज़ है उसके बाद से पहली बार ऐसा था कि बॉबी लैशली ने शो पर कम्पीट किया। पावर हाउस एक तरफ और अपनी एथलेटिक एबिलिटी एक तरफ है, तो इस मैच में जो केमिस्ट्री है उसको देखने में बहुत मजा आ रहा था। एक बार 619 तो ब्लॉक कर दिया बॉबी लैशली ने, लेकिन दूसरी बार वो लग जाता है। और इवन कॉमेंट्री टेबल से भी ये बोला जाता है कि रे मिस्टीरियो आज एक अपसेट तो नहीं दे देंगे, मतलब खुद वो चैंपियन है और उसके बाद भी सोच रहे हो बॉबी लैशली को ऐसे दिखाना कि वो तो और भी बड़ा है कि रे मिस्टीरियो के लिए ऐसे जो वर्ड्स है उसको यूज किया गया। उसके बाद रिंग साइड पर स्ट्रीट प्रॉफिट्स ने एलडब्ल्यूओ के मेंबर्स को जो फेंका है, मतलब एक तो सीधा सिर ऐसे जाके सीधा ही जो स्टील स्टेप्स है उस पर जाके सिर लग गया। रे मिस्टीरियो भी कूदते और उस सेगमेंट उस उस मोमेंट को देखना आप, वो बड़ी बुरी तरीके से जो मॉन्टेस फोर्ड है वो गिरते हैं। अब जैसे वो रिंग में पहुंचे, इतना आक्रामक, इतना अग्रेसिव स्पीयर मारा बॉबी लैशली ने, लिटरली जो कहते हैं ना दो भागों में तोड़ दिया, वो हाल हुआ रे मिस्टीरियो के साथ, पिन कर दिया और बॉबी लैशली इस मैच को जीत गए हैं। इसके बाद सिनेरियो ये है कि L W O versus Bobby Lashley and Street Profits का जो मैच था उसमें अब सिर्फ सैंटोस एस्कोबार और रे मिस्टीरियो बच गए हैं, तो एक और मेंबर की जरूरत है। उसके बाद जाके ही पता चलेगा कि ये जो मैच है वो कैसे बनने वाला है। नेक्स्ट वीडियो को आप वेट करना, उसमें प्रिडिक्शंस भी आपको पता चल जाएंगी। इसके बाद गाइस शो पर शो पर बैक स्टेज से Rhea Ripley and Paul Heyman होते हैं। इससे पहले सेगमेंट में बात हो गई होती है कि चलो तुम सब जाओ, हमको कुछ बात करनी है। अब Rhea Ripley यहाँ पे कहती हैं चलो तुमको तुम वाइज मैन हो तो एक वाइज डिसीजन भी लो कि टुगेदर हम लोग ज़्यादा स्ट्रांग हो सकते हैं। Paul Heyman कहते हैं हाँ हाँ बहुत अच्छा आइडिया है, बहुत सही लग रहा है ये सुन के, ग्रेट कॉल है तुम्हारी, लेकिन इसको पहले मुझे ऑथराइज करना पड़ेगा। अब इस पर Rhea Ripley जवाब देती है ऑथराइज ऑथराइज्ड। तो उन्होंने बोला अबे तुम्हारे ऑथराइजेशन की बात थोड़ी कर रहा हूँ मैं, तुम तो चलो अपने जो जजमेंट है उसके लिए बात करोगी, मैं ब्लड लाइन के लिए तो लेके आऊँ पहले। लेकिन Rhea Ripley खुद कह रही है क्या जरूरत है, मैंने बोल तो दिया, तुमको चीजें पूछने की जरूरत नहीं है। और साथ में वो एक्नॉलेज मी भी उनको बोल देती है। ये बात जब Paul Heyman ने सुनी, वो कहते हैं देखो ये बात जो तुमने बोली है ना, ये तुमने गलत जगह पे आके बोल दी है। और उसके बाद वो कहती Rhea Ripley जवाब देती है उनको, अबे Jey Uso पहले से मुझे एक्नॉलेज कर चुका है, अगर मामला यहाँ पे सेटल नहीं हुआ तो फिर हमको फाइंड आउट करना पड़ेगा कि ब्लड लाइन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है या फिर जजमेंट डे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और जब उन्होंने ऐसा बोला तो Paul Heyman की भी सिट्टी पिट्टी को लगी कि मैं अकेला हूँ कि बजा बुझू ना दे मुझे यहाँ पे ये। उसके बाद वो Rhea Ripley खुद क्या जा जाके अपनी छोटी मोटी जो भी कॉल है उसको कर ले और बता तुमको तुझको क्या करना है। उसके बाद Rhea Ripley वहाँ से चली जाती हैं और Paul Heyman बोलते हैं कॉल रोमन रेंस। तो ये रोमन रेंस के ना शो पर होने पे भी उनके जो रेफरेंसेस है वो लगातार होते हैं, लेकिन अगले हफ्ते smackdown पर रोमन रेंस रिटर्न आने वाले हैं तो उसके बाद रेफरेंसेस की ज़्यादा कुछ जरूरत पड़ेगी नहीं। इसके बाद गए शो पर Austin Theory versus Dragon Lee के बीच में मैच होता है। 150 मिलियन हिटमैन वो अपने आप को बता रहे हैं कि वो इतनी ज़्यादा रेटिंग्स लेकर आए हैं। अच्छा लग रहा है देखिए कि कैसे उस चीज़ के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा ऑस्टिन थ्योरी बात कर रहे हैं। ग्रेसन वॉलर आते हैं इस मैच में रिंग साइड पर, इसकी वजह से ऐसा लगा कि शायद वो ज़्यादा दिक्कतें खड़ी कर देंगे, लेकिन सिचुएशन बराबर करने के लिए कैमरन ग्राइम्स से अपना ए टाउन डाउन फिनिशर लगा तो वो रहे होते हैं, लेकिन उसको पता नहीं कैसे रोल अप करके पिन कर दिया ड्रैगन ली ने और ऑस्टिन थ्योरी ये मैच में हार गए। ड्रैगन ली को मैच में विक्ट्री मिल गई है। तो अगर ऑस्टिन थ्योरी के ऊपर किसी सुपरस्टार को अभी के टाइम में विक्ट्री मिल रही है तो उसका मतलब कि उसके लिए भी कुछ सीरियस प्लान जरूर हैं। अब बात करते हैं हम लोग शो के मेन इवेंट की, जहां पर मैच है Jimmy Uso versus LA Knight के बीच में। ये तो हमको पता ही है कि इस मैच में रिजल्ट क्या होने वाला है, वो तो पता ही है कैसे कैसे करके निकलेगा, क्योंकि मतलब तो इस मैच को मेन इवेंट में डालने का कुछ और ही है। अभी दिन में चैनल पर एक वीडियो आएगी, उसके लिए बिल्कुल छिपके रहना, कुछ ऐसी मस्त बातें आपको बताने वाला हूँ कि आप लोग भी बोलोगे कि ये सारी चीज़ क्या बता दी। इवन अभी यहाँ से भी मैं चीज़ें मुझे दिख रही हैं, तो सब कुछ आपको दिन वाली वीडियो में मिल जाएगा। अब मैच में क्या हुआ, सोलो सिकोवा ने आकर अटैक कर दिया और डिस्क्वालिफिकेशन से जो मैच है उसकी एंडिंग हो जाती है। इसके बाद John Cena आते हैं और अब जो सिचुएशन है वो बिल्कुल टू ऑन टू वाली हो गई है कि अब कोई ये कुछ नहीं कर सकता। लेकिन तभी जजमेंट डे का थीम सॉन्ग हिट होता है। उसके बाद Paul Heyman अनाउंसर टेबल के सामने खड़े होते हैं, Rhea Ripley और Paul Heyman ने हैंडशेक किया और सिक्स ऑन टू वाली सिचुएशन हो गई है John Cena और बेचारे LA Knight के ऊपर। मतलब जजमेंट डे के चारों बंदे Damian Priest, Finn Balor, Dominik Mysterio, JD McDonagh और साथ में Jimmy Uso and Solo Sikoa, ये सारे के सारे खड़े रहते हैं। अब दो बंदे इधर, छह बंदे एप्रन पर। वो John Cena को देख के नेक्सस वाली पुरानी वाइब आ गई कि ऐसे ही इनको अकेले बजाया जाता था। मुझे लगा कि शायद आज भी ऐसे होने वाला है कि दोनों मिलकर इस बार बजाएंगे, लेकिन क्योंकि प्लानिंग कुछ और है तो Jey Uso का पहले थीम सॉन्ग प्ले होता है, Jey Uso ने आकर ज्वाइन किया। उसके बाद Cody Rhodes का थीम सॉन्ग प्ले होता है। Jey Uso के आने से पहले भी Cody Rhodes के जो चैंट है वो तगड़े वाले लग रहे थे। अब सिचुएशन थोड़ी फिर भी सही हो गई, फोर वर्सेस सिक्स वाली होती है। एंड then यहाँ पे इन्होंने अटैक किया, पता ही नहीं चला कौन किसको मार रहा है। Cody Rhodes ने पहले जंप करी सबके ऊपर, फिर Jey Uso ने जंप करी और रिंग में क्या माहौल बनता है, सोलो सिकोवा John Cena आमने सामने होते हैं। सोलो सिकोवा ने सुपर किक तो मारी, लेकिन उसके बाद LA Knight आते हैं। LA Knight ने सोलो सिकोवा को बाहर फेंका और उसके बाद जेडी मैकडोना का भूत उतार दिया बहुत बुरी तरीके से। बीएफटी फिनिशर भी उनको पड़ा, John Cena ने भी अपना फाइव नकल शफल और उसके बाद एटीट्यूड एडजस्टमेंट लगाया। एंड then cross roads भी आता है Cody Rhodes की तरफ से। सारे के सारे जो पंगेबाजी है वो जेडी मैकडोना के साथ यहाँ पे होगी। और उसके बाद चारों के सोच रहे हो कितने बड़े नाम, John Cena, LA Knight, Cody Rhodes और साथ में Jey Uso, ये चारों के चारों नाम जो इतने बड़े नेम है वो सारे स्टैंड टॉल कर रहे होते हैं। ये तो smackdown का सीन था, लेकिन गाइस एक बहुत तगड़ी चीज और पता चली है कि जो अगला smackdown का शो होने वाला है वहां पर सीजन प्रीमियर में आने वाले हैं ट्रिपल एच, और साथ साथ एनएक्सटी का वो जो इतना तगड़ा शो होने वाला है वहां पर उसके प्रोमो में, उसके टीजर में अंडरटेकर की गोंग भी बजती है। मैंने अपने कम्युनिटी टैब में एक पोस्ट तो डाली थी, वो एक ट्रोल पोस्ट थी, लेकिन वो सच हो रही है। अंडरटेकर भी आ रहे हैं ट्यूसडे को एनएक्सटी में, पता नहीं डब्ल्यू डब्ल्यू क्या प्लान कर रही है। प्लान तो वैसे आपके लिए अगली वीडियो में बहुत कुछ हो रहा है, तो उसके लिए स्टे ट्यून्ड। ये वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो, and I will see you guys in my next video.